नमस्कार आप सभी का स्वाकत है सेक्रोड रिम्स आफ लाइफ चैनल पर आज मैं लेके आए हूँ सपने में नारिल देखने का अर्थ मतलब सुब होता है या अशुब के बारे में कुछ जान करिया सपने के दो रूप होते हैं एक शुफल देने वाला एक अशुफल देने वाला आपने अपने सपने में किस चीज को किस इस्तिती में देखा अथाद देखने वाला कौन है इस बात पर ये निर्वर करता है कि सपना बुरा संकेत देता है या अच्छा संकेत तो फ्रेंज चलि यदि आपके सपने में नारिल दिखाई देता है तो ये बहुत ही शुप सपना माना जाता है क्योंकि नारिल एक बहुत ही पवित्र फल माना जाता है और आपको कहीं से शुप समचार मिलने का योग है यदि आपके सपने में आपको नारिल मंदिर में मिलता है ऐसा सपना दिखाई देते हैं तो इसका ये अर्थ होता है कि ये सपना आपके मनुकामना पूरा होने का संकेत देता है आपके उपर भगवान जी का असिरबात बना हुआ है और आपको धन प्राप्ती का भी योग है आप कोई भी कार्य करते हो उसमें आपको सफ़ता मिलने का योग है येदि आपके सपने में आपको बूजा की थाली में नारेल दिखाई देता है तो इसका ये अर्थ होता है कि ऐसा सपना दिखाई देना बहुत ही शुग माना जाता है तो ये सपना बहुत ही शुग माना जाता है जितनी भी अपने अपने कार्यों में परिश्रम किया है उसका सफलता आपको जल्दी प्राप्त होने का ऐसा योग दिखाई देता है अगर आपको सपने में आरा नारेल दिखाई देता है तो यदि आप फ्रेगनेंट महिला है और आपके सपने में नारिल दिखाई देता है तो इसका ये अर्थ होता है कि सपन सास्त्र के अनुसार ऐसा माना जाता है कि ऐसा सपना आना आपके लिए पुत्र प्राप्तिक का यूग होता है यदि आपके सपने में आप नारिल पेड़ से तोड़ते हुए दिखाई देते हैं तो इसका ये अर्थ होता है सपन सास्त्र के अनिसार आने वाली समय में आपको सवलता मिलने का संकेत होता है जितने भी आपको काड़िया करने में रुकावट आ रही थी जो भी आप काडिय करना चारे हैं उसमें आपको रुकावत आ रही थी अब वो रुकावत दूर होने का योग है जो भी आपके मन में परिशानी हो रही थी और जो भी आप टेंशन ले रहे थे वो अब सारी दूर होने का समय आ गया है और आने वाला समय आपके लिए बहुत थी सही और अच्छा समय होने वाला है आप प्रेगनेंट इस्ट्री है और आपके सपने में नारिल खाने का सपना आता है अर्थात सपना दिखाई देता है तो इसका ये अर्थ होता है सपन सास्तर के अनसा ऐसा सपना देखना आपके लिए ये संकेत होता है कि आने वाला शिशू आपके लिए बहुत ही शुप रहेगा और आपका शिशू बुद्धिमान बनेगा और सुन्दर बनेगा यदि आपको सपने में नारिल खाने का दिखाई देता है तो यदि आपके सपने में नारियल तोड़ते हुए या फोड़ते हुए दिखाई देते हैं तो इसका ये अर्थ होता है कि सपन सास्तर के अनसार ऐसा सपना देखना इस भात के और संकेत करता है कि जल्दी ही आपके घर परिवार में शुप कारिया होने वाला है और आपका कोई भी रुका हुआ कारिया है वो पूरा होने वाला है यदि आपके सपने में आपको बहुत सारा नारियल दिखाई देता है तो इसका ये संकेत होता है कि आने वाले समय में आपको अचानक धन प्राप्ति का योग है और आपके गर परिवार में से खुश खबरी आने वाला है और ऐसा भी माना जाता है कि ऐसा सपना देखना बहुत थे शुब और अच्छा माना जाता है यदि आपके सपने में आप खुद नारिल पानी पीते हुए दिखाई देते हैं इसका ये अर्थ होता है कि सपन सास्त्र के अनजार ऐसा सपना देखना आपके सवस्त बिगड़ा हुआ है तो उसमें जल्दी ही सुदार होने वाला है ऐसा संके देता है यदि आप और आपका सवस्त ठीक है तो आने वाले समय में भी आपका सवस्त सही रहेगा यदि आपके सपने में आपको नारिल पेड दिखाई देता है तो इसका ये अर्थ होता है कि आपकी आयू लंबी होती है और आपके घर परिवार में किसी की तबियत खराब हुई है तो उसके स्वास्त भी ठीक होने का योग दिखाई देता है यदि आपके सपने में आप खुद नारियल खरीते हुए दिखाई देते हैं तो एसा सपना देखना सपन सास्तर के अनुसार एसा सपना देखना बहुत ही ये शुँग माना जाता है और आपके आर्थिक अवस्था बिगड़ी हुई है तो उसमें भी सुधार होगा और आपको अचानक कहीं से धन प्रापती होने का योग दिखाई देता है यदि आपके सपने में खराब नारियल दिखाई देता है या खराब नारियल का सेवन करते हुए दिखाई देते हैं तो इसका ये अर्थ होता है कि ये सपना अशुब सपना माना जाता है और आपको आर्थिक परिशानियों से भी जूजना पर सकता है और आपके सौस्त भी खराब हो सकता है यदि आपके सपने में खराब नारिल दिखाई देता है तो यदि आपके सपने में आपको नारिल का धेर दिखाई देता है तो इसका ये अर्थ होता है कि ये सपना बहुत ही शुब माना जाता है ऐसा सपना देखना आपको कहीं से अचानक धन प्रापती होने का योग दिखाई देता है यदि आपके सपने में आप खुद नारिल बाढ़ते हैं या किसी को देते हुए दिखाई देते हैं तो ये सपना आपके लिए बहुत ही शुब माना जाता है यदि आपके सपने में आप खुद नारिल बाढ़त रहे हैं या किसी को देते हुए दिखाई देते हैं ऐसा सपना देखना सपन सास्त्र के अनुसार ऐसा माना जाता है कि आसा सपना बहुती शुप माना जाता है यह सपना आपके मनुकामना पूरा होने का संकेत देता है और आपको धन प्राप्ती का भी योग है करती हूँ आप सबको यह जानकारी पसंद आया होगा और आपके मन में जिते भी सवाल थे वो आपका हल हुआ होगा यदि आपके मन में और भी प्रशन है तो हमें कमेंट करकर पूछ सकते हैं और आप चैनल को लाइक कीजिए, सस्क्राइब कीजिए, शेर कीजिए, धन्यवाद